नमस्ते ब्यूटीफुल सोल्स, स्वागत है आप सबका Lighthouse Tarot 369 में। दोस्तों, मैं इस बार फिर से लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए hindi में lovereading, और इसमें हम चेक करने वाले हैं कि आपके और आपके पार्टनर के रिश्ते में जो है क्या चल रहा है, एनर्जी क्या है, फियर्स क्या है, ब्लॉकेजेस क्या है। तो ये एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, डेफिनेटली इसके सारे पॉइंट्स आप सबके साथ में रेजोनेट नहीं करेंगे। तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे यही है कि जिन लोगों के साथ में ये पॉइंट्स रेजोनेट करते हैं आप उनको लीजिए और बाकी के पॉइंट्स को आप छोड़ दीजिए। इन केस अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें से आपका जो है कोई भी पॉइंट रेजोनेट नहीं कर रहा है तो फिर आप दूसरी रीडिंग का इंतज़ार कीजिए, मैं जल्द ही दूसरी रीडिंग भी आप लोगों के लिए डालूँगी। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है, आप दोनों की जो है कनेक्टिंग एनर्जी क्या है। राइट, तो इसमें आया है पेरेंटल लव। हम ये भी देख लेते हैं कि आपकी एनर्जी इस रिश्ते को लेकर के क्या है, मटेरियलिस्टिक लव, और आपके पार्टनर की एनर्जी इस रिश्ते को लेकर के क्या है, स्टार क्रॉस्ड लवर्स। ऑल राइट, अब हम वेरी क्विकली कुछ कार्ड्स निकाल लेते हैं और फिर देखते हैं कि आपके लिए आगे क्या है रीडिंग में। ये जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ इसमें हम आपके जो रिश्ते में हैं उसकी एनर्जी जो चेक कर रहे हैं वो सब चीज़ें हम आज से लेकर के एक हफ़्ते तक के लिए चेक करेंगे। और इसमें जो है आपको ये एक Timeless रीडिंग है, तो आप जब भी इसे देखते हैं तब आप इसके साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। Crate cup, quill, rooster, ring, eagle, tortoise और ब्रोकन रिंग। ऑल राइट, तो अगर हम एनर्जीज़ की बात करें तो आपकी जो कनेक्टिंग एनर्जी है वो है पेरेंटल लव की। तो इसमें यह है कि आप दोनों में से कोई एक है जो शायद उतना मैच्योर्ड नहीं है जितने कि दोनों पार्टनर इक्वली मैच्योर्ड होते हैं। तो एक जो है वो बहुत ज़्यादा एक बच्चे की तरह बिहेव करता है और जो दूसरा जो है वो बहुत ज़्यादा मैच्योर्ड पर्सन की तरह बिहेव करता है। तो एक जो पेरेंट चाइल्ड का जो relationship होता है, रिश्ता होता है, उस तरह की energy है जहाँ पर कि energy बैलेंस्ड नहीं है। इसका मतलब है आपकी energy जो है उसमें आया है मटेरियलिस्टिक लव, तो ये energy आपकी या आपके पार्टनर की हो सकती है। इसमें यही है कि let's hope this relationship is not just about the money and gifts, you will only end up feeling miserable. तो हो सकता है कि आपकी energy या आपके पार्टनर की energy ऐसी है कि जिनको लगता है कि प्यार का मतलब सिर्फ यही होता है कि पैसा खर्च किया जाए, एक दूसरे के ऊपर गिफ्ट्स दिए जाएं, पैसा खर्च हो, ज़रूरतें पूरी की जाएं, मतलब कि मटेरियल चीज़ें होती है ना, कभी फ़ोन गिफ्ट में मिल गया, कभी कुछ और मिल गया, कभी और डिमांड हो गई, इस तरह से। तो प्यार सिर्फ ये नहीं होता है, ये एक बहुत छोटा सा हिस्सा है सारे गिफ्ट और ये सब कुछ करना। गिफ्ट्स अगर ना भी हो तो भी प्यार होता है। तो मटेरियलिस्टिक लव जब होता है तब जो है उसमें पैसा जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, बाकी चीज़ें साइडलाइन हो जाती हैं। यहाँ पर आया है आपके पार्टनर की energy स्टार क्रॉस लवर्स में। Both of you will want to be together but you will feel the stars are working against you, perhaps it's bad timing. तो हो सकता है कि अगेन एनर्जीज एक्सचेंज हो सकती हैं। तो आपके पार्टनर को लगता है कि वो आपके साथ में रहना चाहते हैं, आपके साथ में आगे बढ़ना चाहते हैं, रिश्ता और आगे लेके जाना चाहते हैं, लेकिन ये हो रहा है कि कहीं ना कहीं पर कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं, कुछ घटनाएं ऐसी घट जाती हैं, कुछ ये हो जाता है कि आप साथ होते होते अलग हो जाते हैं। तो शायद ये हो सकता है कि अभी वो वक्त नहीं आया है कि आप दोनों साथ आ जाएं, बस यही बात कह सकते हैं हम यहाँ पे। और फिर उसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर रिंग का भी कार्ड आया है और ब्रोकन रिंग का भी कार्ड आया है। तो ये जो स्टार क्रॉस्ड लवर का, लवर्स का जो कार्ड आया है, energy आई है, वो यहाँ पर पूरी तरह से वो हो रही है कि एक तरफ तो है कि रिंग है, मतलब एंगेजमेंट, शादी, ये सब चीज़ें दिखा रहा है, और दूसरी तरफ आ रहा है कि ब्रोकन रिंग है। तो शायद रिश्ता बनते बनते टूट चुका है या बनता नहीं है या बनते बनते कुछ अड़चन आ जाती है, इस तरह से आपके रिश्ते में ये सब चीज़ें चलती जा रही हैं। आपको जो समझना है वो ये है कि फ़िलहाल आप दोनों में कुछ ना कुछ लेकर के एक असंतोष की भावना है, उसको दूर करना है आप दोनों ने मिलकर के, क्योंकि आप दोनों के बीच में यही है कि आप लोग ने जो सपने मिलकर देखे थे शायद वो सपने आप लोग पूरे नहीं कर पाए, या जो चाहते थे अचीव करना वो नहीं कर पाए, या फिर जैसा कि मटेरियलिस्टिक लव में होता है कि अगर पैसा नहीं है या फिर बड़े बड़े महंगे महंगे गिफ्ट्स नहीं हैं तो वो प्यार नहीं है, इस तरह का जो कुछ है, तो उसकी वजह से एक डिससेटिस्फेक्शन है जो आपके रिश्ते में है। और आपको जो है इसी की वजह से ये हो रहा है कि चीज़ें जो हैं बेहतर तो होने वाली हैं और उसमें वक्त लगेगा। चीज़ें जो हैं आपके रिश्ते में जो है वो बेहतर होंगी, लेकिन उस बेहतर उसको बेहतर करने के लिए सबसे पहले बेसिक्स पे आना पड़ेगा, जो कि एक इम्बैलेंस्ड energy है कि जहाँ पर आप you know एक पेरेंटल लव वाले उसमें है, उससे हट करके आपको एक बैलेंस्ड लव वाले सिचुएशन में आना पड़ेगा। दूसरी बात जो है कि अपने आप को मैच्योर करना पड़ेगा। यहाँ पर है रूस्टर का कार्ड, तो हो सकता है कि आपके पार्टनर या आप या आपकी लाइफ में ऐसा कोई इंसान है जो बहुत ज़्यादा एरोगेंट है, बहुत घमंडी है और आकर के आपके रिश्ते में अड़चन पैदा करता है, या आपका बिहेवियर शायद कभी-कभी इतना घमंड वाला हो जाता है कि आपके पार्टनर को हर्ट कर देते हैं। तो इस तरह से एक एक चीज़ है, ऐसा एक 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 energy है जो बहुत ज़्यादा घमंडी है, जो बहुत ज़्यादा मतलब कि अपनी अपनी बड़ाई करने वाली है, और वो energy जो है वो एक डिस्टर्बेंस पैदा कर रही है। आ, आगे ये भी है कि ट्रबल्स जितने भी हैं, जितने भी ऑब्स्टिकल्स हैं, उसमें आपको डेफिनेटली जो है आ, बिल्कुल आप उसमें से बाहर आएंगे, लेकिन उसमें से बाहर आने के लिए आपको करना यही है कि आपको जो है अपने मूलभूत स्वभाव में या अपने मूलभूत रिश्ते में जो आपकी जो कनेक्टिंग energy है उसमें सब में एक पॉजिटिव चेंज लेकर के आना होगा। आ, क्योंकि यहाँ पर रिंग है, ब्रोकन रिंग है जैसे मैंने कहा, तो ये भी हो सकता है कि अगर मान लीजिए आप में से कुछ लोगों का ये हो सकता है कि एक आधा पार्टनर मैरिड हो, तो उसको अगर अपने पहले वाले रिश्ते में से अलग होना है तो वो भी उसको करना होगा। सबके लिए ये नहीं है, लेकिन कुछ एक रिश्तों में ऐसा हो सकता है कि एक पार्टनर जो है वो मैरिड है तो उसको जो है जा कर के अपने पार्टनर से अलग हो कर के फिर आपके साथ में रिश्ता आगे बढ़ाना है। आ, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि शायद वो ऐसे किसी काम में हैं जिसमें वो इतना ज़्यादा बिज़ी रहते हैं कि उस बिज़ी रहने के चलते वो आपको वक्त नहीं दे पाते हैं, तो उसमें से भी उनको बाहर आना पड़ेगा। ले देकर के बात पूरी यही है कि प्यार है आप लोगों के बीच में, लेकिन आप लोग में कुछ ऐसा हो जाता है कि बातें बनते बनते बिगड़ जाती है। आइए देखते हैं कि आपके इस रिश्ते में जो है ब्लॉकेजेस क्या हैं।
ओके, तो इसमें जो है हमको कार्ड आया है वो यही समझा रहा है कि आ, हो सकता है आप लोग या तो लॉन्ग डिस्टेंस relationship में हैं या फिर आ, जैसे मैंने यहाँ पर मैं कहा ना ब्रोकन रिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं वो इतना अपने काम में व्यस्त रहते हैं कि आपको वक्त नहीं दे पाते। तो ब्लॉकेजेस में यही है कि हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे को पूरा वक्त नहीं दे पा रहे हैं या फिर आ, अपने ही उसमें मतलब कि अड़े हुए हैं, अपने उसमें कोई बदलाव नहीं ला रहे हैं, कोई नयापन नहीं है आपके रिश्ते में, बिल्कुल मतलब कि वही पुराने ढर्रे पर पुराने तरीके से, मतलब जैसे कोई न्यूनेस नहीं है, कोई एंथुजियाज़म नहीं है, कोई चार्म नहीं रह गया है और वही चीज़ें जो है वो आपके रिश्ते में ब्लॉकेज बनी हुई है। तो उसमें से आपको बाहर आने की ज़रूरत है। आइए देखते हैं कि रोमांस एंजल्स की ओर से क्या मैसेज है। राइट, तो रोमांस एंजल की ओर से जो मैसेज आया है उसमें आया है let go of control issues और उसके बाद में दूसरा आया है हनीमून का कार्ड। तो डेफिनेटली इसका मतलब तो यही होता है कि आपका रिश्ता जो है वो आगे बढ़ने के लिए ही है, आ, पूरी तरह से अभी विकसित खिला हुआ नहीं है रिश्ता, और उसको खिलने देने के लिए, उसका पूरा विकास हो उसके लिए आपको जो है आ, इस रिश्ते को कहीं पर भी कोई भी तरीके से कंट्रोल नहीं करना है। आप पूरी कोशिश यही कीजिए कि रिश्ता अपने आप खिले, अपने आप प्रफुल्लित हो, अपने आप महके। तो रिश्ते में अपने आप से खुशबू आने दीजिए, उस वो खुशबू अपने आप फैलेगी। बस बात यह है कि एक बैलेंस की जो कमी है वो लाइए, एक दूसरे को कंट्रोल करने की जो ज़िद है उससे बाहर आइए, दूसरे लोगों को अपने रिश्ते में इंटरफियर ना करने दीजिए। काम की वजह से अपने रिश्ते को समय नहीं दे रहे हैं तो ऐसा भी मत होने दीजिए, और अपने आप में कुछ पॉजिटिव चेंजेस लाने हैं तो लाइए, क्योंकि स्लोली एंड स्टेडिली जो चेंजेस आप लाएंगे उन चेंजेस की वजह से ही जो है आप आगे बढ़ पाएंगे और वो आगे यहाँ तक होंगे कि आप फिर हनीमून भी आपके उसमें आया है। तो डेफिनेटली इस तरह से एक बहुत अच्छा रिश्ता है, लेकिन कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स की वजह से अटका पड़ा हुआ है, तो उसको आप अपनी तवज्जो दीजिए और आगे इसको आप अच्छे मोड़ पर लेकर के आइए। आइए देखते हैं मैसेजेस ऑफ लव tarot की ओर से आपके पार्टनर आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं। हम तीन कार्ड्स निकालेंगे।
ऑल राइट, तो हमारे पास में आया है फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड, साथ में है जजमेंट का कार्ड और है हमारे पास द हाई प्रिस्टेस का कार्ड। तो please do not abandon me, I feel like you have left me out in the cold. तो जैसा कि आपके पार्टनर की एनर्जी हमने देखी थी कि उनको लग रहा है कि बात बनते बनते बिगड़ जाती है और आप दूर चले जाते हैं, तो वही आपके पार्टनर कहना चाह रहे हैं कि आप दूर मत जाइए, वो जो है आपसे दूर होकर के रह नहीं पाते हैं। I am manifesting healthy changes in our relationship which will enable us to take the right decisions. It is time to take the right call. तो आपके पार्टनर पूरी तरह से मानते हैं कि यू नो अच्छे हेल्दी चेंजेस आपके रिश्ते में आएंगे और उसकी वजह से आप लोग आगे बढ़ पाएंगे, और उनको लग रहा है कि वक्त आ गया है कि वो हेल्दी चेंजेस अब लाए जाएं। और नेक्स्ट कार्ड है I feel this deep spiritual and intuitive connection with you, but maybe for now I will keep it to myself. तो हो सकता है कि आपके पार्टनर जो हैं अभी आपसे खुलकर दिल की बात ना कह रहे हों, और इसीलिए जो ब्लॉकेज वाला कार्ड आया था जिसमें मैंने कहा था कि शायद आप बात नहीं कर रहे हैं खुल करके, तो आ, वही है कि वो फ़िलहाल जो है आपसे बात नहीं कर रहे हैं, और उसमें बात सिर्फ वजह यही हो सकती है कि वो ये चाहते हैं कि रिश्ते को थोड़ा समय दिया जाए, एक दूसरे को थोड़ा और समझा जाए और एक मजबूत रिश्ते की नींव रखी जाए, ऐसा रिश्ता जो दूसरों को भी खुशबू दे, दूसरों को भी खुशी दे। तो यही है मेरी ओर से आपके लिए रीडिंग। अगली बार फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and take good care of yourselves, and yes please do like and share and subscribe to my channel. Thank you so much.